आज हम आपको सिखाएँगे नेम प्लेट कैसे बनाने होते हैं। आपने कभी देखा होगा नेम प्लेट, जैसे घर के बाहर नेम प्लेट होता है उस तरीके का। तो यहाँ पे आप अपना नाम या कुछ भी आप लिख सकते हैं, चाहे अपना नाम लिख सकते हैं या ब्रांड कंपनी का नेम, कुछ भी। तो ये डिजाइन कैसे बनती है, आई कार्ड, नेम प्लेट इस तरीके का। हम पहले यहाँ पे पेंसिल से ऐसे ड्रॉ करेंगे। आप यहाँ पे अपना पासपोर्ट साइज पिक लगा सकते हैं। यहाँ पे ये लेआउट ड्राइंग है जिससे कि आपको समझ में आए। यहाँ पे आपका नेम होगा, यहाँ पे आपकी आईडी जो भी होगा आपका, चाहे school ID, home ID, mail ID, mobile number, आप कुछ भी ऐसे डिजाइन क्रिएट कर सकते हैं। नाउ और इसमें आप साइड में कुछ भी डेकोरेट कर सकते हैं थ्री डी में भी। अब हम इसको डिजाइन शेप देंगे, चाहे कोई भी आप कलर स्केच पेन यूज कर सकते हैं, दैट इज योर चॉइस। मैंने ये वाला कलर यूज किया है, ब्लू, ग्रीन, रेड, ये कलर यूज करूँगी। आप लोग कोई सा भी कलर यूज कर सकते हैं। ऐसे आप एक फॉर्मेट दीजिए इस तरीके से। पहले ऐसा टर्न करेंगे, सर्कल लाके फिर ऐसे, फिर ऐसे टर्न, फिर सर्कल लाके ऐसे, ऐसे टर्न, फिर सर्कल, फिर इस तरीके से आपको पैटर्न ड्राइंग में चलानी है। आप इस तरीके से डिजाइन क्रिएट कर सकते हैं। मैंने कुछ इसमें ज्योमेट्रिकल शेप्स भी ड्रॉ किए हैं जो कि बहुत इजी हो जाए। आप कुछ भी, आपको पैटर्न अगर आपको चाहिए, आप कुछ भी फॉर्मेट यूज कर सकते हैं। मैंने ऐसा वाला फॉर्मेट लिया है। उसके बाद हम यहाँ पे इस तरीके से जो पेंसिल से बनाए थे उसके ऊपर से रफली एक पैटर्न ड्रॉ करेंगे ऐसे। देखिए मैं कैसे कर रही हूं, वेवी लाइंस। पहले आप पेंसिल से करके भी उसके ऊपर से वेवी लाइंस दे सकते हैं या आप डायरेक्टली भी कर सकते हैं। हमने यहाँ पे स्केच पेन का वेवी लाइंस दिया है और इस तरीके का पैटर्न ड्रॉ किया है। अब हम इसमें अपना नेम लिख सकते हैं। मैंने अपना नाम लिखा है यहाँ पे। आप अपना नाम लिखिए। आपको अगर अपना नाम जैसे लिखना है, फादर्स नेम या मदर्स नेम, कुछ भी लिखना हो आप लिख सकते हैं। यहाँ पे मैंने अपना नाम लिखा है। इसमें आप अपना जो भी वेरिफिकेशंस है वो आप दे सकते हैं और इसमें आप हल्का कलर भी कर सकते हैं। मैं इस तरीके से कलरिंग कर रही हूँ।
आप इसमें कुछ और डिज़ाइन भी क्रिएट कर सकते हैं। इस तरीके से आप डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। इस तरीके से कलर को रोल करते हुए चलाइए और इसमें आप एक डिफरेंट स्क्रिबलिंग डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं इस तरीके से। देखिए, इस तरीके से। देखिए मैं कैसे कर रही हूँ। ऐसे स्क्रिबलिंग में आप पूरे पैटर्न में ऐसे डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। देखिए, आप इस तरीके से स्क्रिबलिंग में डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपका पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो लगेगा। और आप डेकोरेट भी कर सकते हैं, चाहे वो आप डेकोरेटिव टेप से हो या ग्लिटर शीट से हो, योर चॉइस।